हांजी तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप मैं हूँ आपका हुस्टर दोस्त कलगंदीप आपके अपने फेविर्ट चैनल जी डिटेक की से तो चलिए दोस्तो सबसे पहले हम क्या करते हैं अपने वीडियो के टॉपिक को ही जानते हैं तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं हमारा वीडियो सो लेट्स स्टार्ट दा वीडियो दोस्तो कोविड काल चल रहा है और पंजाब में जितने भी स्कूल कोलिजिस हैं वो अब बन पड़े हैं लेकिन बहुत सारी ऐसे स्कूल हैं जिन्होंने अपनी ओनलाइं स्टेडी जो है वो शुरू कर दिया है लेकिन फिर भी देखने में ये आ रहा है कि बहुत से ऐसे प्राइविट सेक्टर के और गवर्मेंट सेक्टर के स्कूल है जिनकी जो online study है अभी तक शुरू नहीं हो पाई सो उसे देखते हुए पंजाब के education minister विजे इंदर सिंग सिंगला ने एक नया फर्मान जो है न वो जारी कर दिया है सो दोस्तो क्या है वो फर्मान आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे सो बने रही है हमारे साथ इस वीडियो में तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हमारा वीडियो सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो सो दोस्तो न्यूस तो माँ आपको दिखा जिता हूँ लेकिन न्यूस को दिखाने से पहले मैं आपको एक बात बता दूँ अगर आपने अभी तक हमारे चैनल जीडी टेकी को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिए तो अब हम क्या करते हैं सीधा ही निउस पे चलते हैं देखिए दोस्तों पंजाब के एक पॉपलर निउस पेपर में ये निउस पब्लिश की गई है सिख्या मंतरी दा वड़ा एलान पंज मैई तो डीडी पंजाबी ते लगण भी आ ओनलाइन क्लासां और निउस पब्लिश की गई है चार मैई यानि आज ही दो बज के 37 मिनट प पहले ये एक निउस पब्लिक की गई है जिसमें सिख्या मंतरी का ये बियान आया है कि पांच मैई से जो ओनलाइन क्लासें वो डीडी पंजाबी पर भी शुरू की जाएगी तो क्या है पूरी खबर अब हम इस पर भी नज़र डाल लेते हैं देखिए दोस्तों निउस करोना लाग दी बिमारी दे नतीजे वज्यों स्कूल बंध होन कारण विद्यार्थियां भी पड़ाई दे नुकसान नू रोकर ले पंजाब दे सिख्या मंतरी विजय इंदर सिंगला ने डीडी पंजाबी राही ओनलाइन जमाता लगाउन दी परभानगी दे दिती है इस स्कत्र स्कूल सिख्या ने दस्या है कि कोविड नाइटी स्वंदी जारित हिदायता अनुसार विद्यार्थियां स्कूल लाविच नहीं जा पा रहे हैं जिस कारण विद्यार्थियां नो ओनलाइन सिख्या दे परबंद कीते जा रहे हैं बाकी देखिए दोस्तों आगे के विद्यार्थिया लेएं टीवी क्लासां दा समा 10 वजगे 40 मिट तो लेके दुपहर 4 वज़ तक रहेगा सो दोस्तों ये एक जो अपडेट है ना वो निकल के आई है पंजाब स्कूल एज्यूकेशन बोर्ड से जुड़े हुए जो स्टूडेंट्स है चाहे वो बोर्ड क्लासस से हो चाहे वो नौन बोर्ड क्लासस से तांकि उनकी स्टेडी का लोस ना हो सके सो दोस्तों आप मुझे कमेंट करके बताईए कि पंजाब के एज्यूकेशन मिनिस्टर ने ये जो फैंसला लिया है आप कहां तक इसको जाजमाते हैं